नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम फुल biography बताएंगे रतन चौहान के बारे में और फुल डिटेल बताएंगे रतन चौहान के बारे में, रतन चौहान की lifestyle के बारे में। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, ऐसा वीडियो आपको कहाँ भी नहीं मिलेगा, देखना ना भूले पूरा वीडियो ये। और फटाफट से हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए रतन चौहान के लिए इस वीडियो को। हम वीडियो जल्दी से स्टार्ट करते हैं, चलिए दोस्तों। रतन चौहान का जन्म Rajasthan के मांडवा गांव में तीन मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को जयपुर में हुआ था। दोस्तों रतन चौहान के परिवार में उसके माता पिता व एक भाई है। रतन चौहान लड़की है लेकिन वह एक लड़के की तरह रहती है। रतन चौहान की पढ़ाई लिखाई उसके गांव में ही हुई है। रतन चौहान अभी सिंगल है दोस्तों, ना कोई बॉयफ्रेंड है और ना ही अभी शादी हुई है रतन चौहान की। दोस्तों रतन चौहान के इनकम के बारे में आपको बताएं तो ये तीस से चालीस हज़ार के आसपास इनकी इनकम हो जाती है। दोस्तों इनका रियल नाम रतन चौहान है और इनको निक्कू भी बुलाते हैं। प्रोफेशन से ये social media influencer and singer है। ये फेमस हुई है टिकटॉक के माध्यम से। दोस्तों इनकी हॉबीज़ की बात करें तो एक्टिंग करना, गाने सुनना और गाने गाना, बाइक को चलाना, फोटोग्राफी करना, मेकिंग वीडियोज़ बनाना इनको खूब पसंद है। दोस्तों रतन चौहान को टैटू भी पसंद है। इनके टैटू देख सकते हैं इनके शरीर पर आप, हैंड पर और नेक पर इनके टैटू है। दोस्तों रतन चौहान राजपूत हैं। दोस्तों रतन चौहान ने अलंकार पीजी गर्ल्स कॉलेज जयपुर से इन्होंने पढ़ाई की है और क्वालिफिकेशन इनकी बीकॉम है, बीकॉम कर रखा है दोस्तों इन्होंने। इनके भाई का नाम कुलदीप सिंह चौहान है। दोस्तों रतन चौहान राजस्थानी गाने भी शूट करती रहती है। दोस्तों रतन चौहान का सबसे बेस्ट सॉन्ग अब तक का करनी माता का गाया हुआ सॉन्ग है। दोस्तों रतन चौहान एक भारतीय सोशल मीडिया स्टार है। दोस्तों रतन चौहान जयपुर में हेल्दी lifestyle के साथ रह रही है। वहाँ पर वह करनी फैशन जयपुर के ब्रांड एम्बेसडर भी है और वह कपड़ों और बाइक राइडिंग के बारे में बहुत उत्सुक है। रतन चौहान की lifestyle में बाइक राइडिंग, कपड़े, फैशन सब सब देखने को मिलेगा। दोस्तों रतन चौहान ने कुछ लोकप्रिय और स्थानीय जयपुर फैशन ब्रांड के साथ काम किया है जो पेड प्रमोशन का हिस्सा है। इसलिए रतन अपने पेड पार्टनरशिप प्रमोशन से अच्छी आय अर्जित कर रही है। रतन सिंगर भी है क्योंकि उन्होंने अपने सिंगिंग करियर में करनी माँ सॉन्ग से डेब्यू किया है। दोस्तों वह वर्तमान में राजस्थानी सिंगर्स के साथ भी काम कर रही है। दोस्तों रतन चौहान की जर्नी की बात करें तो टिकटॉक से स्टार्ट हुई थी इनकी जर्नी।
दोस्तों, जब इंडिया में टिकटॉक आया था, माइंड डाइवर्ट करने के लिए नॉर्मली रतन चौहान ने टिकटॉक स्टार्ट किया था। उनको टिकटॉक पर काफ़ी लोगों का धीरे धीरे रेस्पॉन्स मिलने लगा, उनके वीडियोज वायरल होने लगे। टिकटॉक पर इनका फॉर्चुनर वाला वीडियो सबसे ज़्यादा वायरल होने वाला पहला टिकटॉक का वीडियो था। तभी इन्होंने लगातार वीडियो डालना स्टार्ट कर दिया टिकटॉक पर। दोस्तों, जब ये टिकटॉक पर वीडियो डालते थे तो इनकी माँ कहती थी कि बेटा तू लड़की है तो तू थोड़ा बहुत घर का भी काम किया कर। इन्होंने माँ को जवाब दिया कि माँ, मैं घर का काम भी करूँगी और वीडियोज भी मुझे बनाने दो। लेकिन family की तरफ से कुछ भी सपोर्ट शुरू शुरू में नहीं था। दोस्तों, रतन चौहान के पापा जी का फुल सपोर्ट रतन चौहान को था। रतन चौहान को इनके पापा का फुल सपोर्ट होने के कारण ये लगातार वीडियो बनाती रहती थी। दोस्तों, रतन चौहान को इनके पापा आगे बढ़ने का फुल सपोर्ट करते थे। रतन चौहान के पापा अब इस दुनिया में नहीं है। दोस्तों, रतन चौहान इनके पापा को खूब मिस करती रहती है। रतन चौहान के टिकटॉक पर तीन मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर्स हो चुके थे। दोस्तों, रतन चौहान लड़की होकर लड़के का किरदार निभाकर वीडियोज बनाती है तो इनके कई फैंस को समझ में नहीं आता है कि रतन चौहान लड़का है या लड़की है। सारे फैंस कई बार कंफ्यूजन में हो जाते हैं और कंफ्यूज में होकर इनको कभी तो लड़का समझते हैं, कभी लड़की समझते हैं। दोस्तों, टिकटॉक बंद होने के बाद Instagram पर रील्स डालना स्टार्ट किया रतन चौहान ने। दोस्तों, Instagram अकाउंट की बात करें इनके फॉलोअर्स की तो रतन चौहान के एक मिलियन से ज़्यादा इनके Instagram अकाउंट पर फॉलोअर्स हो चुके हैं। दोस्तों, रतन चौहान के एक यूट्यूब चैनल भी है जिस पर तीन लाख से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो चुके हैं। दोस्तों, रतन चौहान की ये थी biography, आपको कैसी लगी हमें कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।